हेलो स्टूडेंट्स, देखिए मैंने Class 10th के क्लास रेगुलर ले रहा हूँ मैं अभी, और class 8 का भी चल रहा है रेगुलर क्लासेस। जो भी class 8 और 10th के हैं वो आइए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और Class 11th का भी, Class 12th का भी मैथ मैं पढ़ा रहा हूँ, स्टार्ट कर रखा हूँ। तो जो भी बच्चे पढ़ने जाते हैं class 8 से लेकर 12 तक, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। देखिए चैनल, देखिए क्वेश्चंस क्या है। ये एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट वन का मैंने करा रखा है, ये 3.2 मैं नेक्स्ट करा रहा हूँ। ये class 8 का चैप्टर है, ठीक है ना। चैप्टर नंबर 3 है, एक्सरसाइज 3.2 है, ठीक है ना। देखिए कैसे बनाता क्वेश्चंस को। देखिए बुक में कैसे बनाया है यार और कहीं कैसे बना उसको मत फोकस कीजिएगा, जो मैं बता रहा हूँ वो देखिएगा। बुक में कैसे बनाया है वो मुझे पता है, मैं कैसे बता रहा हूँ वो देखिए कैसे बता रहा हूँ। बुक का भी मैं बताऊंगा, अब मैं जो मैं बता रहा हूँ उसको देखिएगा। मैंने कल जब मैंने बताया था कि देखिए या तो ट्रायंगल हो या पेंटागन या Quadrilateral कुछ भी हो, तो जो एंगल्स कितने होते हैं, दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है इंटीरियर एंगल, एक होता है एक्सटीरियर एंगल। तो जो अभी हमें दिया हुआ है ये सब बाहर, ये सब बाहर में दिया हुआ है, सारे क्या है, ये सारे हैं एक्सटीरियर एंगल। ये क्या है, इंटीरियर एंगल है, ये भी क्या है, इंटीरियर एंगल है, ये भी क्या है, इंटीरियर एंगल है। तो हमें एक्सटीरियर एंगल दिए हुए हैं, एक्सटीरियर एंगल ही निकालना है। तो क्या करेंगे, मैंने बोला था कि ट्रायंगल हो या Quadrilateral, सब के sum, sum of exterior angle क्या होता है, 360 का क्या होता है, 360 ही होता है, चाहे कुछ भी हो, ट्रायंगल हो कुछ भी हो। तो यहाँ पे तीन, तीन दे रखा है, देखिए एक से 125 है, 125 है, इक्वल में 360 होगा कि नहीं, क्यों, क्योंकि, क्योंकि एक्सटीरियर एंगल का सम 360 के बराबर होता है, ये लिख दिया मैंने। अब देखिए इसको ऐड कीजिएगा तो ये 250 आया कि नहीं आएगा, ये हो गया 360, इसको इधर लेके आइए, कितना देखिए यहाँ पे कीजिए माइनस 360 माइनस का 250, तो ये 110 डिग्री होगा कि नहीं होगा, ये आंसर हो गया। बुक में क्या कर रखा है वो, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए 125 है, ये, ये एंगल और ये एंगल दोनों सम कितना होता है ना 180, तो 180 में से माइनस कीजिएगा तब ये एंगल निकलेगा कितना आएगा, देखिए जीरो हो गया, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 55, ये हो गया 5, ये हो गया 55, ये आ गया 55 डिग्री। 125 है, ये भी होगा 55 डिग्री। अब देखिए ये रहा इंटीरियर एंगल, ये क्या रहा exterior angle, sum of opposite interior angle क्या होता है, इसके होता है बराबर, ये दोनों को ऐड कर दीजिएगा तो ये भी निकल जाएगा। तो ये सबसे बेसिक सबसे आसान ये है, इसको बनाइए, इसको फॉलो कीजिएगा आप लोग रूल। ये रहा ए का आंसर रहा। देखिए बी में क्या है, बी में देखिए ये भी एक दो तीन चार, दे, देखिए एक दो तीन चार पांच साइड है, तो एंगल भी क्या होगा, पांच ही होंगे, इंटीरियर में भी एक्सटीरियर में भी। तो मैंने क्या बोला कि बाहर के सम कितना होता है, होता है 360। देखिए एक हमें दिया 60 दे रखा है, एक दे रखा नब्बे, ये साइन ये साइन ये साइन किसका होता है, नब्बे का साइन होता है, ये भी नब्बे का होता है, ये नब्बे है, इधर भी नब्बे होगा, तो ये साइन नब्बे का है तो साठ हो गया, ये नब्बे हो गया, फिर ये सत्तर हो गया, और ये एक सौ हो गया, और ये नब्बे हो गया। पांचों का सम कितना होगा, तीन सौ साठ ही तो होगा, क्योंकि एक्सटीरियर एंगल है। सबको आप ऐड कीजिएगा तो ये नब्बे और नब्बे हो गया एक सौ अस्सी, ठीक है ना, यहाँ तक तो ये नब्बे नब्बे हो गया एक सौ अस्सी, ये कितना बचा, ये साठ है, ये सत्तर है, तो सात छः तेरह होता है एक सौ तीस हो गया, आठ तीन ग्यारह का एक हो गया, एक एक दो एक तीन सौ दस हो जाता है, तीन सौ दस प्लस का एक तीन सौ साठ, ये प्लस में इधर क्या में आएगा, माइनस में आएगा, तीन सौ साठ माइनस का तीन सौ दस, ये हो जाएगा पचास डिग्री। जाते यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि sum of angle of exterior angle is one eighty degree, sum of all angle of of a exterior angle लिख लीजिएगा लैंग्वेज वहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, टू में क्या है, find the measure of each exterior angle, हमें निकालना है एक्सटीरियर एंगल का सम। मैंने अभी बोला कि एक्सटीरियर एंगल का सम कितना होता है टोटल, तीन सौ साठ होता है। तो पूछ रहा है कि एक एंगल का सम कितना होगा जब, क्या पहला क्या निकालना है हमें, जब नाइन साइड होगा तब। तो लिखिएगा यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल बराबर, एक्सटीरियर एंगल बराबर क्या लिखिएगा यहाँ पे, जितना टोटल होता है तीन सौ साठ, जितना दे रखा है उसे डिवाइड कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी डिग्री। ये रहा एक आंसर। बी में क्या करना है, बी में वैसे करना है, क्या करना है, तीन सौ साठ, ये रहा टोटल एंगल होता है हमारे पास, ये रहा फिफ्टीन से डिवाइड कीजिएगा, ये भी हो गया। कितना है देखिए, ये आएगा आपको कितना, एक से पंद्रह, पंद्रह दूना तीस हो गया, और चार चौबीस हो जाता है, ये रहा चौबीस, ठीक है ना, तेरह चौबीस डिग्री मीन्स एक एंगल का दम कितना होगा, चौबीस डिग्री होगा। अगर साइड नौ होगी तो एक एंगल का सम कितना होगा, फोर्टी डिग्री होगा, और एक या अगर साइड फिफ्टीन होगा तो एक एंगल कितना होगा, ट्वेंटी फोर। ये सारे, ये भी एक्सटीरियर एंगल है, ये भी क्या है, एक्सटीरियर एंगल ही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, थर्ड नंबर में क्या है, यहाँ हमें साइड निकालना है, हाउ मेनी साइड निकालना है, कब, जब एक एंगल का सम दे रखा है फोर ट्वेंटी फोर डिग्री, ठीक है। तो यहाँ लिखिए number of side, number of side क्या होता है, यहाँ पे कीजिएगा तीन सौ साठ अपॉन में ट्वेंटी फोर, तो ये निकलेगा कितना, ये आ जाएगा फिफ्टीन के बराबर, ठीक है ना, ये क्या आ जाएगा फिफ्टीन के आएगा बराबर। देखिए मीन्स कहने का मतलब ये है कि अगर एक्सटीरियर एंगल की बात हो रही है, अगर एक्सटीरियर एंगल का साइड दिया हो और एक एंगल निकालना हो तो, तो भी डिवाइड करेंगे। अगर एक्सटीरियर एंगल का एक एंगल दिया हो और बाकी साइड से निकालने हैं तो भी क्या करेंगे उसको हम डिवाइड करेंगे। ट्वेंटी फोर है, कितना ये ट्वेंटी फोर है, किसी को कंफ्यूजन ना हो, ठीक है ना। तो ये रहा क्वेश्चन जो मैंने कराया आप लोगों को, क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री मैंने कराया, थ्री पॉइंट टू अभी और बच रहे हैं क्वेश्चन वो मैं कराऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है ना। Thank you, take care, bye bye.